जब मैं आया तो इस बकरी के दूध को मिल्क को भी कलेक्ट कराया, बट मिल्क तो कलेक्ट हो गया, पर अब लोग सोचते हैं कि इस दूध का करना क्या है। तो उस दूध के लिए हम लोगों ने इसको मतलब कि दो फ्लेवर में निकालने को स्टार्ट करने का सोचा। पहला क्या है कि इलायची फ्लेवर और दूसरा प्लेन मिल्क। फ्लेवर निकालने का हमारा सबसे बड़ा रीज़न ये रहा कि लोग बकरी के दूध को कम ही पसंद करते हैं स्मेल की वजह से, और बच्चे भी इसे कम बकरी का दूध देख करके पीछे हटने लगते हैं। और बकरी का दूध हम लोगों ने मार्केट में इसलिए चाहते तो हम गाय भैंस पर भी काम कर सकते थे, बट हम बकरी के दूध पर इसलिए आए क्योंकि बकरी का दूध जो होता है बच्चों के लिए ईजिली डाइजेस्टेबल होता है, बूढ़े भी इसे ईजिली डाइजेस्ट कर सकते हैं, माओ के लिए भी ये दूध काफ़ी मतलब अवेलेबल रहता है, फ़ायदेमंद ही रहता है। और जिसको क्या कहते हैं, जिसकी सेल्फ लाइफ है टू मंथ्स है, और टू मंथ्स सेल्फ लाइफ रहने का लोगों के मन में ये विचार आता है कहीं इसमें किसी तरीके का प्रिजर्वेटिव तो ऐड नहीं है, बट विदाउट प्रिजर्वेटिव है ये, क्योंकि इसे हम पास्चराइज करते हैं देन स्टरलाइज करते हैं, जिसकी वजह से इसकी सेल्फ लाइफ इंक्रीज होकर के टू मंथ्स हो जाता है। और इसे नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आप इसे स्टोर कर सकते हैं और ईजिली पोर्टेबल है, कहीं पर भी आ जा सकते हैं, लेके आ जा सकते हैं। इसके अलावा हम लोगों ने गोट मिल्क सोप पर भी काम स्टार्ट किया, जिसकी ब्रांडिंग हमारी अज़ा नाम से है, जो कि ये तीन फ्लेवर में है, एक ऑलिव, चारकोल और सिया बटर। और गोट मिल्क सोप्स का हमारे हम लोगों के मन में आइडिया तब आया, जैसे विदेशों में तो काफ़ी सारे गोट मिल्क सोप्स मिलते हैं, पर बट काफ़ी कॉस्टली होते हैं, साढ़े तीन सौ से लेकर पाँच सौ के बीच के प्राइसेस में अवेलेबल होते हैं। तो हम लोगों ने भी स्टार्ट किया, हम सब मतलब गरीब महिलाओं को एकत्र करके उन लोगों ने बनाना इस काम को स्टार्ट किया। इस सोप्स के कई सारे फ़ायदे भी हैं, जैसे स्किन डिजीज़ेज ना होना, स्किनों पर ड्राइनेस आ जाती है, तो ये सब फ़ायदे के लिए साबुन बेस्ट होते हैं। यहाँ तक तो हम लोग पहुँच गए कि दूध कलेक्शन करना, प्रोडक्ट बनाना, और फिर बात आती है कि लोगों तक कैसे पहुँचे। इसके लिए हमने एक जयपुर में मार्केटिंग एजेंसी भी हायर किया है, जिसके द्वारा मतलब कि हमारे बॉटल्स हुए, सोप्स हुए, लोगों तक सप्लाई हो रहे हैं। और आगे भी हमारा ये प्लान है कि हम इसके ऑनलाइन मार्केटिंग करें, जिससे कि ये ईज़िली हर हर एक लोगों के पास अवेलेबल हो।
इससे हुआ ये कि वो बकरी का दूध जो वो कम दामों पर गाँव में बेचा करती थी या जिसके विपणन की कोई सुविधा नहीं थी, आज वो उस यूनिट में स्टरलाइज करके बड़े हाइजीनिक तरीके से बोतल में पैक कर कर दिल्ली में, जयपुर के मार्केट में बेच रही है और उससे उनको अच्छे दाम भी मिल रहे हैं।